दुनिया के 10 सबसे ज्यादा सोना बनाने वाले देश जो सोना बेचकर अमीर हो गए। नंबर 10, उज्बेकिस्तान। हमारी लिस्ट में सबसे पहले आता है उज्बेकिस्तान। ये देश सेंट्रल एशिया में है और हर साल करीब 100 मेट्रिक टन सोने का उत्पादन करता है। ये थोड़ी छोटी कंट्री है, लेकिन इसका मुरुंताऊ माइन बहुत बड़ी है और यहीं से ज्यादातर सोना निकलता है। वैसे भले ही उज्बेकिस्तान का नाम सुनकर आपको लग सकता है कि ये कहीं दूर का और छोटा सा देश है, लेकिन ये गोल्ड प्रोडक्शन के मामले में बड़ा खिलाड़ी है। इसके अलावा उज्बेकिस्तान की सोने की क्वालिटी भी काफी अच्छी मानी जाती है। नंबर 9, साउथ अफ्रीका। अब हम बात करेंगे साउथ अफ्रीका की, जो गोल्ड प्रोडक्शन में कभी दुनिया का लीडर हुआ करता था। साउथ अफ्रीका की जोहान्सबर्ग सिटी को गोल्ड के लिए सिटी ऑफ गोल्ड भी कहा जाता है। हाल के सालों में इसका प्रोडक्शन कम हुआ है, लेकिन फिर भी ये सालाना करीब 100 मेट्रिक टन सोना प्रोड्यूस करता है। साउथ अफ्रीका का गोल्ड माइनिंग इतिहास बहुत पुराना है और यहाँ की माइनिंग इंडस्ट्री दुनिया भर में फेमस है। यहाँ के खान मजदूर और उनकी मेहनत गोल्ड माइनिंग में बड़ी भूमिका निभाते हैं। नंबर 8, Indonesia. Indonesia south east Asia का सबसे बड़ा आइलैंड कंट्री है और यह सोने के प्रोडक्शन में काफी आगे बढ़ चुका है। यहाँ हर साल 110 मेट्रिक टन सोना प्रोड्यूस होता है, जिसमें से ज्यादातर ग्रासबर्ग माइन से आता है। ग्रासबर्ग माइन को दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड माइन में से एक माना जाता है। इंडोनेशिया की गोल्ड इंडस्ट्री की ग्रोथ ने इसे ग्लोबल मार्केट में पहचान दिलाई है। यहाँ की माइनिंग इंडस्ट्री में नई तकनीकें और मशीन्स का इस्तेमाल किया जाता है, जो इसे और भी एडवांस बनाता है। नंबर 7, मेक्सिको। अब बात करते हैं मेक्सिको की। यह देश हर साल करीब 120 मेट्रिक टन सोने का उत्पादन करता है। वैसे तो मेक्सिको सिल्वर माइनिंग के लिए जाना जाता है, लेकिन अब यह सोने के उत्पादन में भी काफी आगे है। यहाँ की सोने की खानें पहाड़ी इलाकों में स्थित हैं, जो इस देश की इकोनॉमी में बड़ा योगदान देती हैं। मेक्सिको की गवर्नमेंट ने माइनिंग सेक्टर को और बूस्ट देने के लिए कई पॉलिसीज भी बनाई हैं। मेक्सिको का गोल्ड प्रोडक्शन इंटरनेशनल मार्केट में इसकी एक स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस बनाता है। नंबर 6, कजाकिस्तान। कजाकिस्तान एक और सेंट्रल एशियन कंट्री है जो गोल्ड प्रोडक्शन में काफी आगे है। यहाँ हर साल 130 मेट्रिक टन सोना प्रोड्यूस होता है। कजाकिस्तान की माइनिंग इंडस्ट्री खासकर सोने और दूसरी कीमती धातुओं के लिए जानी जाती है। यहाँ की खानें बहुत समृद्ध हैं और माइनिंग का तरीका भी काफी एडवांस है। कजाकिस्तान ने हाल के सालों में अपने सोने के उत्पादन को काफी तेजी से बढ़ाया है और इसका फायदा देश की इकोनॉमी में भी नजर आता है। नंबर 5, यूनाइटेड स्टेट्स। अब हम आते हैं यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका पर। यह देश हर साल करीब 170 मेट्रिक टन सोने का उत्पादन करता है। अमेरिका का नेवादा राज्य गोल्ड माइनिंग के लिए सबसे ज्यादा फेमस है, जहां से सबसे ज्यादा सोना निकलता है। अमेरिका की गोल्ड माइनिंग हिस्ट्री बहुत पुरानी है, खासकर गोल्ड रश के टाइम की कहानियां तो आपने सुनी ही होंगी। उस वक्त हजारों लोग सोना खोजने के लिए नेवादा और कैलिफोर्निया में आते थे। आज भी अमेरिका की गोल्ड माइनिंग इंडस्ट्री काफी एडवांस और ऑर्गेनाइज्ड है। नंबर चार, कनाडा। कनाडा हर साल करीब 200 मीट्रिक टन सोना प्रोड्यूस करता है। कनाडा की माइनिंग इंडस्ट्री को दुनिया की सबसे मॉडर्न और इको फ्रेंडली माइनिंग इंडस्ट्री में गिना जाता है। यहाँ की माइनिंग टेक्नोलॉजी और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बाकी दुनिया के लिए एक मिसाल है। कनाडा के युकोन, ओंटारियो और ब्रिटिश कोलंबिया में सोने की खानें हैं। यहाँ का गोल्ड हाई क्वालिटी माना जाता है और इसकी डिमांड इंटरनेशनल मार्केट में काफी ज्यादा रहती है। नंबर तीन, रूस। रूस हर साल करीब 310 मीट्रिक टन सोने का उत्पादन करता है। रूस की माइनिंग इंडस्ट्री सोवियत यूनियन के टाइम से ही बहुत स्ट्रांग रही है। खासकर साइबेरिया और पूर्वी रूस के इलाके सोने की खाने के लिए जाने जाते हैं। रूस का सोने का उत्पादन इसे ग्लोबल मार्केट में एक स्ट्रांग प्लेयर बनाता है और इसके ज्यादातर सोने का एक्सपोर्ट होता है, जिससे रूस को अच्छा फॉरेन एक्सचेंज भी मिलता है। नंबर दो, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया हर साल करीब 310 मीट्रिक टन सोने का उत्पादन करता है और यह दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा गोल्ड प्रोड्यूसर है। ऑस्ट्रेलिया की माइनिंग इंडस्ट्री इको फ्रेंडली और हाईली टेक्नोलॉजिकल मानी जाती है। यहाँ के पर्थ और कालगुर्ली इलाकों में सबसे ज्यादा सोना मिलता है। ऑस्ट्रेलिया का सोना ग्लोबल मार्केट में बहुत पॉपुलर है और यहाँ से सोने का बड़ा हिस्सा इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपोर्ट किया जाता है। नंबर एक, चीन। अब बात करते हैं दुनिया के सबसे बड़े गोल्ड प्रोड्यूसर चीन की। चीन हर साल करीब 370 मीट्रिक टन सोना बनाता है और इसकी माइनिंग इंडस्ट्री दुनिया की सबसे बड़ी मानी जाती है। चीन के शानडोंग, हेइलोंगजियांग और गुआंगडोंग में सोने की खानें हैं। चीन सिर्फ सोना प्रोड्यूस ही नहीं करता, बल्कि इसका एक बड़ा हिस्सा अपनी इकोनॉमी को मजबूत बनाए रखने के लिए रिजर्व में भी रखता है। चीन का गोल्ड मार्केट और उसकी स्ट्रेटजीज इंटरनेशनल मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। अब यहां तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना।